हेलो दोस्तों तो फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Super Plumbing के ऊपर। आज का जो प्रोडक्ट है हम दिखाने वाले हैं, जो हमारे घर में जो हम किचन कट्टा बनाते हैं और जहाँ पे हम सिंक लगाते हैं, वहाँ पे सिंक के गैप में से जो है पानी लीकेज का सबसे बड़ा इश्यू आता है। तो आज का जो प्रोडक्ट है वो है bondtite सिलिकॉन। आप वीडियो में साइड में भी देख सकते हैं। ये सिलिकॉन का जो है प्रोडक्ट हमारे कंपनी के जो पर्सन है bondtite के, ये लाइव डेमो वहाँ पे प्रोडक्ट को हमने अप्लाई किया और वहाँ पे लाइव डेमो दिखाया हुआ है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी हमारा कड़प्पा का जो फर्शी आता है, जो ग्रेनाइट फर्शी होती है जहाँ पे हम सिंक लगा रहे हैं, तो वहाँ पे हमें क्या करना है, साइड में वीडियो भी देख रहे हैं आप, तो वहाँ पे सबसे पहले हमें सिलिकॉन वहाँ पे अप्लाई करना है। हम पहले सिलिकॉन के जगह व्हाइट सीमेंट लगाते थे या फिर कोई भी एडेसिव वहाँ पे हम वहाँ पे यूज़ करते थे। तो प्रॉब्लम ये आता था कि सीमेंट प्रोडक्ट लगाने के बाद वो घट होने के बाद जो है वो क्रैक्स आना चालू होता है और एक बार क्रैक आने के बाद वो पानी लीकेज होना चालू हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा इश्यू होता है। लेकिन सिलिकॉन के अगेंस्ट क्या होता है दोस्तों, वो सूखने के बाद रबर एडेसिव बनता है, रबर बनता है, और वो कितना भी वाइब्रेशन में जो है हिलने के बाद भी रबर जो है वो प्रोडक्ट को नहीं छोड़ता है। ये वेदर प्रूफ भी आते हैं। तो इसकी वजह से अभी हम क्या करेंगे, इसको अप्लाई करेंगे और इजी टू अप्लाई है, यूज़ करने के लिए भी बहुत आसान है और किफ़ायती भी है। तो वहाँ पे सबसे बड़ा इशू होता है कि water लीकेज का वो प्रॉब्लम हमारा जो है वो सॉल्व हो जाता है। तो आपको ये आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो प्रोडक्ट है डाउन साइड सिंक के, वहाँ पे भी हमें क्या करना है, जो सिलिकॉन है उसे अप्लाई करना है। सिलिकॉन गन से अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो मटेरियल भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, आप देख सकते हैं। तो उसके बाद ये दोनों तरफ अप्लाई करने के बाद इजीली हमें क्या करना है, सिंक को उसके जगह पे जो है हमें फिक्स करना है। इस तरीके से फिक्स करने के बाद जो जॉइंट्स दिख रहे हैं आपको ऊपर से, वहाँ से हमारे बोर्ड से जो है इजीली हमें क्या करना है, वहाँ पे अप्लाई करना है। बहुत इजी प्रोसेस है। इस तरीके से हमें वहाँ पे अप्लाई करने के बाद जो गैप्स है वो गैप भी फिल हो जाएंगे और ये वाइब्रेशन होने के बावजूद भी है दोस्तों, ये क्या हो जाएगा, ये रबर जो है सिंक को नहीं छोड़ेगा और वो गैप क्रिएट नहीं होगा। वो गैप नहीं क्रिएट नहीं होने की वजह से जो है पानी जो है वो सिंक के थ्रू नहीं जाएगा और आपका वहाँ पे डैम्पनेस पकड़ने का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बहुत इजी है और ये मार्केट में अवेलेबल है। अभी इसका जो हम व्हाइट सीमेंट वगैरह जो लगाते हैं उसका जो ड्रॉबैक है, उसका सब में बड़ा ड्रॉबैक यही है कि वो कुछ मंथ के बाद जो है एसिड वगैरह वॉश करते हैं हम चोकअप होने के बाद, तो वहाँ पे जो है वो जो सीमेंट होता है व्हाइट सीमेंट वो निकल जाता है। लेकिन इसके अगेंस्ट यही चीज़ जो होती है सिलिकॉन जो हम यूज़ करते हैं, वहाँ पे ये प्रॉब्लम आपको नहीं आता है। तो इस तरीके से अगर आप अप्लाई करेंगे तो 100% आपका रिजल्ट आएगा और साथ ही साथ आपको लीकेज का प्रॉब्लम नहीं आएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। बने रहे आपके अपने चैनल Super Plumbing के ऊपर। जय हिंद।